इसलिए एग्रेसिव हूं कि जम्मू एंड कश्मीर के पीओके को आप भारत का हिस्सा नहीं मानते हो क्या? एग्रेसिव ना हो, जान दे देंगे इसके लिए। कि जब मैं सदन में जब जब जम्मू एंड कश्मीर राज्य बोला हूं तब तब पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर और Aksai Chin दोनों इसका हिस्सा है, ये बात को आप।
5 अगस्त 2019 का वो दिन, एब्रोगेशन ऑफ आर्टिकल 370, जिसके साथ Jammu and Kashmir fully integrate हो गया, लीगली इंटीग्रेट हो गया इंडिया के साथ। और उसी के साथ साथ होम मिनिस्टर अमित शाह का एक बहुत अहम बयान, जहां उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर और Aksai Chin इंडिया का एक अटूट हिस्सा है। जब वो जम्मू एंड कश्मीर की बात करते हैं तो वो Aksai Chin और पीओके मिलाकर बात करते हैं, अटूट हिस्सा उन्होंने माना। जब आर्टिकल 370 एब्रोगेट हुआ तो हम फिक्सेटेड थे कि पाकिस्तान का रिस्पॉन्स क्या होगा, पाकिस्तान यूएन में क्या कर रहा है, इमरान खान हफ एंड पफ कर रहा है। इमरान खान तो हफ एंड पफ करते हुए हैप्पी बर्थडे हो गया, वो तो सरकार उनकी बर्खास्त हो गई। लेकिन हम उस चक्कर में भूल गए कि China जो अक्सर एक मौका ढूंढता रहता है, उसे एक मौका मिल गया। ये जो स्टैंड ऑफ हुआ इंडिया और China के बीच में, China को मिला इसमें असला और शाह की स्टेटमेंट जो Aksai Chin को एक पार्ट ऑफ इंडिया बोला। हो सकता है ये असली वजह ना हो, हो सकता है असली वजह कुछ और हो। दूसरे कुछ और रिपोर्ट्स ने क्लियरली बताया है कि China का ये जो स्टांस है ये इसके बाद आया है जब इंडिया ने वहां इंफ्रास्ट्रक्चर ज्यादा डेवलप करनी शुरू की india China border पर, जिसको कहते हैं डरबुक शाइलॉक दौलत बेग ओल्डी रोड या फिर डीएसबीबीओ, और ये एक अहम जो कनेक्टिंग रोड है जो इंडिया ने बनाना शुरू किया। बहरहाल जो भी हो, हुआ ये कि अल्टीमेटली इंडिया और China फेस ऑफ में लगे रहे और फाइनली जून 2020 में, माने आज से 2 साल लगभग पहले, गालवान में क्लैश हुआ, हमारे जवानों की मौत हुई, China के साइड से भी लॉस हुई, लेकिन आज तक China ने यह बात साफ नहीं किया कि उनके कितने लोग, कितने जवान उनके मारे गए। हमारे यहां से भी पहले काफी डिनाइल भी रहा, 10 जवान हमारे चाइनीज कैप्टिविटी में रहे, उसके बाद उनको फ्री कर दिया गया, लेकिन सरकार इसको भी नकारती रही। उस समय कुछ पब्लिकेशंस और कुछ जर्नलिस्ट थे उस समय जो ये सारी चीजें के बारे, चीजों के बारे में बात कर रहे थे, क्योंकि ये सारी चीजें एंटी नेशनल होती हैं। उस समय इन सब चीजों को उतनी कवरेज नहीं दी गई जितना कि विंग कमांडर अभिनंदन को कवरेज मिला था जब उनका प्लेन क्षतिग्रस्त हुआ था पाकिस्तान में और उनको प्रिजनर ऑफ वॉर बना लिया गया था। फिर इंडिया ने मांग की थी और ये सारी चीजें पब्लिक रिकॉर्ड पर भी थी। तो जनरली जब China की बात आती है तब चुप्पी होती है, जब पाकिस्तान की बात आती है तो हम हैंडपंप उखाड़ लेते हैं।
न वहां कोई हमारी सीमा में घुस आया है, न ही कोई घुसा हुआ है।
न ही हमारी कोई पोस्ट किसी दूसरे के कब्जे में है।
चुप्पी का मतलब अक्सर हां ले लेते हैं, तो China ने भी सोचा कि ये तो चुप्पी रखे हुए हैं हमारे ऊपर, तो हम और आगे चले जाते हैं। थोड़ी डी-एस्केलेशन हुई, लेकिन China ने डी एस्केलेशन के नाम पर वहीं जहां बोला है कि हम डी एस्केलेट कर रहे हैं, वहां अपनी मिलिट्री कैपेसिटी बढ़ानी शुरू कर दी और पिछले दो सालों में ताबड़तोड़ मिलिट्री कैपेसिटी बढ़ी है। तो हुआ क्या है, इस पिछले दो साल के फेस ऑफ में, क्राइसिस में China ने इफेक्टिवली Aksai Chin पर अपना मिलिट्री कंट्रोल, अपना दबदबा पूरी तरीके से बैठा दिया है। जो प्रीवियसली डिस्प्यूटेड स्टेटस था, अब एक हेवीली मिलिटराइज्ड रीजन बन चुका है। तो अगर आप सोच रहे हैं कि Aksai Chin अब हमारे पास आ गया है, तो वो 56x और मुश्किल हो गया है पिछले दो सालों में। और ओवरऑल अगर स्ट्रेटेजिक पिक्चर जो उभर के आती है वो ये आती है कि China ने ये military buildup encroach land, disputed land पे की है और इसके बारे में इंडिया ने अभी तक अपने देशवासियों को क्लियरली नहीं बताया है, सरकार ने इंफॉर्म नहीं किया है, लेकिन आर्मी अपना बेस्ट करने की कोशिश कर रही है। सरकार ने शायद सोचा कि डाइवर्जनरी टैक्टिक इस्तेमाल करते हैं, लोगों को यह सब बताने की क्या जरूरत है, इसीलिए हम यहां कहीं और खुदाई कर रहे हैं, हम दिल्ली में खुदाई करने की कोशिश कर रहे हैं, हम मथुरा में खुदाई करने की कोशिश कर रहे हैं, हम काशी में खुदाई कर रहे हैं, वहां China बॉर्डर पर खुदाई कर रहा है, हमारे लैंड में घुस रहा है, डिस्प्यूटेड लैंड पर, अ, अपनी अपनी कंक्रीट स्ट्रक्चर्स बना रहा है। Deshbhakt के पहले एपिसोड Deshbhakt की खुदाई में हमने आपको बताया था कि ढोलेरा जो सरकार ने बनाने की सोची थी, जो मोदी जी ने बनाने की सोची थी, उसका क्या हाल है और वो वर्ल्ड क्लास सिटी कब बनेगा। एपिसोड टू में हम आज खुदाई कर रहे हैं बॉर्डर पर कि China हमारे अंदर कैसे घुस के हमारे ही जमीन पर डिस्प्यूटेड एरिया को अपना कैसे बना दिया है। कुछ अहम सवाल हैं कि ये इतना क्यों हुआ है, सरकार ने इसके बारे में क्या किया है, आर्मी इसको कैसे हैंडल कर रही है और आगे जाकर हम क्या कर सकते हैं इस खुदाई और जो China जो खुदाई कर रही है हमारे देश के अंदर।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।
वैसे तो इंडिया और China के बीच में काफी डिस्प्यूटेड एरिया है, लेकिन उसमें सबसे लार्जेस्ट जो डिस्प्यूटेड एरिया है वो Aksai Chin का है, अबाउट 38,000 स्क्वायर किलोमीटर्स, बड़ा ठंडा, एरिड, लार्जली आप कह सकते हैं अनइनहेबिटेड हाई एल्टीट्यूड डेजर्ट इसको माना जाता है। लेकिन अब इस डेजर्ट को 1962 में China ने एनेक्स करके रखा था, उस पर कब्जा करके रखा था और एक डिस्प्यूटेड लैंड था। चार दशक से दोनों कंट्रीज के बीच में छोटी मोटी स्कफल होती रहती थी, लेकिन 2020 में जो हमने कंप्लीट चेंज इन टेम्पो देखा कि भैया ये दो न्यूक्लियर आर्म्ड नेशंस एकदम eye eyeball to eyeball contact पर आ गए कि भैया इसके बाद सिचुएशन क्या आउट ऑफ कंट्रोल चले जाएगी।
और इस पिछले दो सालों में इस क्राइसिस में China ने इफेक्टिवली कंप्लीट कंट्रोल ले लिया है Aksai Chin का। मिलिट्री सेंस में बोले तो ये प्रीवियस स्टेटस से एकदम अलग है, कंप्लीट मिलिटराइजेशन है। और कैसे आज हम आपको Deshbhakt में समझाएंगे। और बाय द वे ये तब है जब हमारी सरकार हमें यह कह रही है कि देखिए क्राइसिस सेटल हो गया है, डी एस्केलेशन, विड्रॉल हो चुका है, China पीछे हट चुकी है। और हर बार ऐसा कुछ होता है हमारी सरकार हमें यही बताती है कि सब चंगासी है, लेकिन नहीं है। China ने एक तरीके का टेरिटोरियल एक्सपेंशन बना लिया है Aksai Chin में घुस के, और अब हमारी टेरिटरी पे और आसानी से वो आ सकता है। इसको by the way Chinese parlance में, मिलिट्री पार्लेंस में सलामी स्लाइसिंग कहते हैं या क्रीपिंग एक्विजिशन कहते हैं, जहां 500 मीटर इधर, 1 किलोमीटर इधर, कुछ मीटर उधर घुस घुस के China हमारी जमीन को ले रहा है, नो मैन लैंड को ले रहा है। इसीलिए आज वो हमारे दरवाजे पर आकर खड़ा हुआ है। हम बिजी हैं लेकिन कहीं और खुदाई कर रहे हैं और China अंदर यहां खुदाई कर रहा है। अब थोड़ा डिटेल में समझते हैं कि China कैसे ये सलामी स्लाइसिंग, ये क्रीपिंग एक्विजिशन करके हमारे धरती पर और घुसे आ रहा है, हमारे बॉर्डर के और पास चले आ रहा है और डिस्प्यूटेड लैंड के तो वैसे में ही खा चुका है। डेपसैंग प्लेन्स की बात कर लेते हैं। Northern end of the disputed Aksai Chin, पूरा Aksai Chin रीजन का नॉर्दर्न एरिया में है और China यहां सिर्फ एक ऑब्जर्वेशनल प्रेजेंस रखता था। आज इस एरिया में लार्ज मिलिट्री पोजीशन बना दिया गया है। इंफेंट्री शेल्टर आपको मिल जाएंगे, एम्यूनिशन स्टोरेज आपको मिल जाएंगे, टैंक्स एंड आर्टिलरी सिस्टम मिल जाएंगे और ये सारी सैटेलाइट इमेजरी से ये चीजें साबित हो चुकी हैं, स्पेकुलेशन नहीं है। और डेपसैंग प्लेन्स से एक लिमिटेड मिशन से अब परमानेंट डिप्लॉयमेंट हो चुका है। लार्ज कॉम्बैट केपेबल फोर्स बने, ये फोर्स अब आगे भी जा सकती है, ये तो परमानेंट फोर्स अब वहां बन चुका है। गालवान घाटी की बात कर लेते हैं, हॉट स्प्रिंग्स की बात कर लेते हैं, जहां यह भिड़ंत हुआ था। इस भिड़ंत होने के बाद एक विड्रॉल बोला गया था आफ्टर द स्कर्मिशेस, लेकिन यह विड्रॉल सिर्फ नाम का था, क्योंकि यह म्यूचुअल विड्रॉल के कुछ ही किलोमीटर, सिर्फ एक किलोमीटर से वहीं से अपने इनिशियल पोजीशन से China ने लार्ज परमानेंट बेसेस बना ली है, सोलर पैनल भी है, full power energy, modern roads, resupplyment, सब कुछ वहां चल रहा है जहां स्कर्मिशेस हुई थी, जिसको डिस्प्यूटेड माना गया था बस दो साल पहले। और बताते हैं कुछ ही हफ्ते पहले की ये देखिए लेटेस्ट सैटेलाइट इमेजेस, जिससे अब हमारी सरकार भी काफी चिंतित है कि अब China की people liberation army massive bridge बना रही है हेवियर व्हीकल्स ले जाने के लिए, पूरी कॉन्वॉय ले जाने के लिए pangong lake तक। और ये of course the most disputed area है। अब ये सैटेलाइट इमेजेस को स्टडी करने के बाद ये साफ हो रहा है कि पहले एक ब्रिज बनाया गया जो 2021 में खत्म हो गया था। अब उस ब्रिज के बगल में एक बड़ा ब्रिज बनाया जा रहा है और पहला ब्रिज एक सर्विस ब्रिज बन जा रहा है और दूसरा ब्रिज जिसमें आप टैंक्स, आप पूरी की पूरी अपनी फौज ला सकते हैं मिनटों के अंदर। सो जो उनकी डिप्लॉयमेंट है अब बहुत ज्यादा फास्ट हो रही है। हेवी आर्मरी इंडियन बॉर्डर तक अब ऑटोमेटिकली आ सकती है। भूल मत जाइए, ये जो कंस्ट्रक्शन हो रहा है ये डिस्प्यूटेड लैंड पे हो रहा है, और ये हैवी आर्टिलरी कहां ला रही है? हमारे आज के सीमा तक। China सिर्फ एक दो जगह बेसिस नहीं बना रहा है, उन्होंने पूरी की पूरी एरिया को रस्तों से कनेक्ट किया है और पूरी की पूरी वहां ज्योग्राफी को टेम करने की कोशिश की है। जी हां, ये जो एरिड वेरी डिफिकल्ट टेरेन है इसको पूरी तरीके से टेम करने की कोशिश की है। माने कहीं अगर रिवर बेड भी है तो माउंटेन रेंजेस भी है, तो भाई फुल ईयर वहां मोबिलिटी इंश्योर कर दी है। उस बहुत मुश्किल एरिया में भी वो पूरे साल में अब मूव अराउंड कर सकते हैं। तो इसीलिए ये बहुत जरूरी हो चुका है कि ये देखना कि China का थ्रेट कितना हो चुका है, क्योंकि अब सिर्फ एरियल नहीं है, एरियल तो है ही है, हेलीकॉप्टर्स तो है ही है, साथ ही साथ में रोड भी अब बना दी गई है। सो नेट नेट बोले तो रोड्स भी है, एरियल सर्वेलेंस भी हो रहा है, हेलीकॉप्टर स्क्वाड्रन्स भी हैं, पूरी की पूरी मिलिट्री सिटीज बैठा के रखी हैं जहां पहले दो साल पहले तक भी कुछ नहीं था। सो बेसिकली अब इंडिया को यह समझना पड़ेगा कि अब अगर इस एरिया को लेना है तो काफी अपहिल बैटल है और काफी रिसोर्सेज अब लगेंगे। उससे भी ज्यादा चिंताजनक की बात यह है कि क्या China यहां से भी अब आगे अग्रसर होगा? ये तो डिस्प्यूटेड टेरिटरी है, क्या अब वो एग्रेसिवली हमारे टेरिटरी के अंदर भी घुसेंगे जहां कुछ कुछ एरियाज में घुस चुके हैं? और इसका प्रिल्यूड आपने बाय द वे अरुणाचल में भी देखा है, जहां उन्होंने फिर से खुदाई करनी शुरू कर दी और दो दो विलेजेस वहां बना दिए हैं। अब इसके बीच में भी डिबेट चलता रहता है कि क्या वो डिस्प्यूटेड एरिया में है या वो हमारे ही टेरिटरी के अंदर वो विलेजेस बना रहे हैं अरुणाचल प्रदेश में। आइए अब जल्दी से देखते हैं कि इस मैसिव थ्रेट, इस ऑफेंसिव के बारे में हमने क्या किया है। देखिए, ये जानने से पहले कि हमारी फौज क्या कर रही है, ये रियलाइज करना काफी इंपॉर्टेंट है कि China एक बहुत कॉम्प्लिकेटेड एनिमी है। ये पाकिस्तान से कंपेयर नहीं किया जाए क्योंकि China कहती कुछ है, करती कुछ है। तो ये हमने 1962 में भी देखा था, इंडी चीनी बाई बाई करते करते नेहरू की वाट लगा दी China ने। इसके बारे में बाय द वे अगर आप कुछ और पढ़ना चाहते हैं तो आप KukuFM पर पढ़ नहीं सुन सकते हैं कि 1962 हुआ कैसे था, 1962 में नेहरू की गलती क्या थी, और ये आप अपने पेस अपने टाइम से सुन सकते हैं। थोड़ा सा नॉलेज बढ़ा लीजिए, हिस्ट्री में थोड़ा सा अगर नॉलेज बढ़ा लेंगे, खासकर कि जब हिस्ट्री रिपीट हो रही है। KukuFM को आप आराम से डाउनलोड कर सकते हैं, 50% डिस्काउंट कोड और डाउनलोड लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे के रखा है, तो टाइम मिलते ही वो जरूर समझ लीजिए कि 1962 में क्या हुआ था। लेकिन अब आते हैं 2022 में हम क्या कर रहे हैं। देखिए, सबसे पहले तो हमें एक चीज समझना होगा कि जब ये चीजें कोई सामने लाए, टू लाइट लाए, तो उसको गलियाना बंद कर दो। कारगिल के समय भी we were caught by surprise जब पाकिस्तान ने ऐसा हमला किया था, और इस समय जब हमें एडवांस वार्निंग मिल रही थी तब हम डिनायल मोड पे थे। बहुत सारे बहुत सारे नहीं बोलूंगा, कुछ जर्नलिस्ट जिन्होंने इसके बारे में रिपोर्ट किया था, सुशांत सिंह है, अजय शुक्ला है, सुहासिनी हैदर है, इनको खूब अच्छी तरीके से गलियाया गया था कि कैसे कह सकते हो कि वो हमारे टेरिटरी में घुसा रहे हैं, कैसे कह सकते हो कि वो ये सब बिल्ड कर रहे हैं। ये दो साल उन्होंने काफी कुछ झेला है। अब मेरे ख्याल से सरकार भी ये बात मान रही है कि ये एक्चुअल खतरा है।
कैसे? क्योंकि हमने अपना पाकिस्तान के तरफ जो एग्रेसिव फोकस है उसको अब चेंज करके ये हम समझ रहे हैं कि China is the bigger threat. छह indian army डिवीजन को China बॉर्डर पर असाइन किया गया है पाकिस्तान फ्रंट से विड्रॉ करके। लद्दाख से लेकर नॉर्थ ईस्ट आर्मी का जो फोकस है अब वो पाकिस्तान से शिफ्ट होकर China के तरफ आ रहा है। तो ये जो डोभाल डॉक्ट्रिन था कि भैया बस पाकिस्तान को देखना है और China थ्रेट नहीं है, वो कहीं ना कहीं अब चेंज हो रहा है। indian army अब और भी इंटरेस्टिंग वेपन्स ढूँढने की कोशिश कर रही है। 12 और वेपन लोकेटिंग रेडार्स जो कि China बॉर्डर पर बैठाए जाएँगे। इससे समझ में आता है कि अगर कोई ऑपरेशंस होता है, कोई फायरिंग होती है China के साइड से, तो किधर से आई है जिससे कार्रवाई हो सके। तो ये सारे मॉडर्न वेपनरी हम अब इंडक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। बट एक्सपर्ट्स का मानना है कि अभी आर्मी के integrated battle group would be toothless अगर हमारे पास third generation anti tank weapon नहीं है, एयर डिफेंस वेपन नहीं है and loiter ammunition. Loiter ammunition माने समझ लीजिए ड्रोन्स जो कि ऑलवेज इन द स्काई है और कभी भी अगर अटैक करने की जरूरत हो तो वो अपना डेडली पेलोड डिटैच करके सीधे एनिमी को अटैक कर सकते हैं। तो ये सारी चीजें करने की जरूरत है। आर्मी चीफ ने भी अभी रिसेंटली स्टेटमेंट देके बोला है कि अब और कुछ नहीं, एक रेड लाइन ड्रॉ करने की कोशिश हुई है। यह कहीं ना कहीं माना गया है कि China ने काफी एडवेंचरिज्म कर लिया है, अब और नहीं करने देंगे। उधर अरुणाचल प्रदेश में बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने एक्सकवेशन कंप्लीट किया है एक नए टनल का, और ऐसे स्ट्रेटेजिक टनल्स का और निर्माण हो रहा है जो कि ऑल वेदर सिचुएशन पे हमें China बॉर्डर तक पहुँचा सकता है। माल, मसला, मेन, मशीनरी वो China बॉर्डर तक पहुँचे। और एक्सपर्ट्स का मानना है कि अब एक यूनिटरी स्ट्रक्चर की भी जरूरत है जहाँ हम एक यूनिटरी सिस्टम से, चाहे रोड हो, सर्वेलेंस हो, चाहे आर्मी हो, सब एक सेंट्रलाइज्ड कमांड से हम China को कॉन्स्टेंटली मॉनिटर करें। हमारी आर्मी तो हमेशा काम करती आई है, लिमिटेड सर्कमस्टांसेस में काम करती आई है, लेकिन सवाल यह उठता है कि पिछले दो सालों में हमारी पॉलिटिकल क्लास ने हमें कैसे फेल किया है। हमारी पॉलिटिकल क्लास ने एक्चुअली हमें चीट किया है, क्योंकि एक तरफ हमने बॉयकॉट China का एक नारा लगवाया, लोगों ने अपने टीवी जलाए, और हमने बहुत बार डोकलाम इंक्लूडेड हमारी सरकार ने हमें यह बताने की कोशिश की कि जब भी China से हमारी भिड़ंत हुई है हम विजय हुए हैं या विड्रॉल हो चुका है और सब चंगासी है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। और लोगों ने भी सरकार की बात मानी। जब ऐप्स बैन हुए तो बड़े-बड़े यूट्यूबर्स भी आए और एकदम गंभीर फेस दिखाकर टिकटॉक को अपने फोन से डिलीट किया। ऐसा लग रहा था कि टिकटॉक डिलीट हो रहा है और वहाँ China की आह निकल रही है, चीख निकल रही है। लेकिन एक तरफ जहाँ लोगों ने सरकार के इस डिमांड को माना, ऐप बैन को माना, बॉयकॉट बैन को माना, उधर दूसरी तरफ हमने China के साथ ताबड़तोड़ ट्रेड किया। इतना ट्रेड किया, इतना ट्रेड किया कि रिकॉर्ड छू गया 77 बिलियन डॉलर का ट्रेड डेफिसिट। उसका मतलब सिंपल भाषा में समझाएँ तो हमने China को, हमने बीजिंग को 26 बिलियन डॉलर्स के एक्सपोर्ट किए, लेकिन मंगवाया उनसे 103 बिलियन डॉलर का सामान। क्या यही वजह है कि हम China का नाम तक नहीं लेते हैं जब वो हमारे ऊपर अग्रसर होते हैं?
इतना ज्यादा डिपेंडेंस क्यों है इंडिया का China के ऊपर और यह कब कम होगा? एक तरफ सरकार कहती है कि भाई आत्मनिर्भर बनो, लेकिन दूसरी तरफ अभी रिसेंट न्यूज आ रही है, हिक विजन बोल के एक चाइनीज कंपनी है और वो फ्रंट रनर है फॉर बैगिंग रेलटेल कॉर्पोरेशन। हमारी रेलटेल कॉर्पोरेशन का सर्वेलेंस कैमरा का कॉन्ट्रैक्ट वो बैक करने की कोशिश कर रही है। अभी भी बड़े-बड़े जो कॉन्ट्रैक्ट्स हैं वो चाइनीज कंपनी को क्यों जा रहे हैं? दूसरा बड़ा प्रॉब्लम, सरकार कहती तो है काम बहुत हो रहा है, मेक इन इंडिया बहुत हो रहा है, लेकिन जो पैसा China से बाहर खींचा जा रहा है वो दूसरे जगह जा रहा है, इंडिया में नहीं जा रहा है, साउथ ईस्ट एशिया के तरफ जा रहा है। ओमिक्रॉन वेरिएंट के बाद China ने जीरो कोविड पॉलिसी किया है, बहुत सारे लोग वहां से बाहर निकलने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन इंडिया में अभी भी कोई नहीं आ रहा है। जबकि ऐसे ऐसे देश हैं हांगकांग और श्रीलंका जहां लोग जा भी नहीं सकते हैं, लेकिन अभी भी वियतनाम, अभी भी इंडोनेशिया, अभी भी लाओस, अभी भी कंबोडिया क्यों जा रहे हैं लोग? ग्लोबल ब्रोकरेजेस ने भी China को ओवरवेट बताया है, तो China से लोग पैसा निकाल रहे हैं, लेकिन इंडिया को स्टेबल रखा है, इंडिया के ऊपर भी ज्यादा इंटरेस्ट नहीं आ रहा है, इंडोनेशिया और सिंगापुर के तरफ पैसा जा रहा है। मौका है हमारे हाथ में। एप्पल अब सोच रहा है कि बहुत ज्यादा डिपेंडेंस हो चुकी है और अमेरिका और China के रिलेशन ऐसे में भी खराब हो रहे हैं, वो प्रोडक्शन बाहर निकालने की कोशिश कर रहा है। क्या यह प्रोडक्शन इंडिया के पास आएगा या और कहीं? टेस्ला के साथ जैसा हुआ क्या वैसा ही एप्पल के साथ होगा? इतने दिन सोचने के बाद, विचार विमर्श करने के बाद, मीटिंग करने के बाद टेस्ला ने अपना सामान बांधा इंडिया से और बाहर इंडोनेशिया में अपनी फैक्ट्री लगा रहा है, इंडिया में नहीं। तो यह हमें देखना होगा कि मेक इन इंडिया सच में हो या फिर लोग इंडिया को भी एक China का ही रूप देखें ऑफ अथॉरिटेरियन गवर्नमेंट और बोले नहीं भाई यहां धंधा नहीं करना है। उसके बाद ऑब्वियसली क्वाड, जहां प्रधानमंत्री narendra modi अभी खुद ही हैं, Australia, India, Japan, United States, ऐसे देश जो इस China के बढ़ते थ्रेट से, अग्रसर China से परेशान हैं, क्या ये देश साथ में मिलकर कुछ काम कर सकते हैं? बीजिंग भी अब क्वाड को एशियन नेटो कहता है, तो क्या ये एशियन नेटो इस China के बढ़ते इंफ्लुएंस को कंट्रोल कर पाएगा या नहीं, ये देखने वाली बात होगी। सुब्रमण्यम स्वामी आजकल कटाक्ष मार रहे हैं बीजेपी के ऊपर कि ये 2024 में 2004 वाला होगा, शाइनिंग बीजेपी वाला होगा, इकोनॉमी नीचे, China के वजह से बीजेपी हार जाएगी। हमारा Deshbhakt में ऐसा मानना नहीं है। सरकार 2024 में मोदी की ही आएगी, लेकिन यह सवाल जरूर है कि झूठ बोलकर आएगी या देशवासियों को सच बोलकर आएगी, क्योंकि अभी लोगों को मिसगाइड किया जा रहा है। अभी लोगों को बोल रहा है कि तुम खोदो बस, जबकि China वहां आकर हमारी बॉर्डर पर खुदाई कर रहा है। हमें यह डिसाइड करना है कि हमें कौन से खुदाई पर फोकस करना है, काशी वाले खुदाई पर फोकस करना है या बॉर्डर वाले खुदाई पर फोकस करना है। देश का विकास कौन से खुदाई से होगा और देश की रक्षा कौन से खुदाई से करनी होगी, यह हमें जरूर देखना है।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।
कैसा लगा ये एपिसोड? थोड़ा सा लंबा हो गया है, लेकिन प्राचीन इतिहास और फ्यूचर के बारे में खुदाई करना तो कॉम्प्लिकेटेड इशू है, तो थोड़ा समझाने में टाइम लग गया होगा। आ, लेकिन thanks to KukuFM for making this episode possible. 1962 के बारे में नहीं, और भी मिलिट्री हिस्ट्री और दुनिया भर की बेहतरीन किताबों को आप पढ़ सकते हैं, सुन सकते हैं इस ऑडियो प्लेटफॉर्म के माध्यम से, अपने कन्वीनियंस पे, अपने टाइम से। वैसे तो KukuFM का annual subscription is for 399 rupees, लेकिन क्योंकि आपने बेल आइकॉन दबाया है and you are amongst the first 250 Deshbhakt family members to download and install the KukuFM, इसीलिए आपको मिलता है 50% डिस्काउंट, यानी ओनली 199 रुपीस में KukuFM एक साल के लिए आपका हजारों टाइटल्स आपके सुनने के लिए एट योर ओन कन्वीनियंस। अच्छा, ये बताइएगा जरूर कमेंट सेक्शन पे कि ये तो दो एपिसोड हो गई खुदाई की, आप बताइए कौन सी ऐसी इंटरेस्टिंग चीज है जिसके बारे में हमें खुदाई करनी चाहिए, जो सत्य जिसको सरकार दफनाने की कोशिश कर रही है। बताइएगा कमेंट सेक्शन पे, शेयर करिएगा इस वीडियो को, और ऑफ कोर्स हमारा काम पसंद आए तो patreon dot com slash the Deshbhakt पे जाकर मेंबर बनिए।